ज़माने में अब आमदे मुस्तफ़ा है, जिधर सुनिए आवाज़ें सल्ले अला है। खुशी है मसर्रत है फ़ज़ले खुदा है, मुबारक सलामत का।
रमज़ानुल मुबारक तमाम मुसलमानों के लिए अल्लाह तबारक व ताला की जानिब से एक बेशबहा तोहफ़ा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मेरी उम्मत को रमज़ानुल मुबारक में पांच चीज़ें खुसूसियत के साथ अता की गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं मिली। रोज़ेदार के मुँह की बू अल्लाह के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। रोज़ेदार के लिए दरिया की मछलियाँ तक दुआ करती हैं और इफ्तार के वक्त तक करती रहती हैं। रोज़ेदार के लिए जन्नत हर रोज़ आरास्ता की जाती है। इस महीने में सरकश शयातीन कैद कर दिए जाते हैं और रमज़ान की आखिरी रात में रोज़ेदारों की मग़फ़िरत की जाती है।
रमज़ान जो लफ्ज़ है, ये पूरा का पूरा जो महीना है, ये गुनाहों को, इसके माने ही होते हैं गुनाहों को ख़त्म करने वाला महीना। इसे शाबान ही में इसकी तैयारी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करना शुरू कर देते थे और एक ख़िताब फरमाया शाबान ही में कि तुम्हारे ऊपर एक ऐसा अजीम महीना साया फ़गन होने वाला है और जिसकी बड़ी बड़ी खुसूसियात हैं।
कुरान में तीन लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए हैं, तकवा, तकबीर और शुक्र। तकवा का मतलब होता है डरना, खुदा से डरना। दूसरे लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं कि अकाउंटेबिलिटी, खुदा के सामने अपनी जवाबदेही का एहसास। तो एक चीज़ ये है जो रोज़े की स्पिरिट से ताल्लुक़ रखती है। दूसरी चीज़ फरमाया लतुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, यानी खुदा की तकबीर करना, खुदा की बड़ाई का एहसास, खुदा की ग्लोरी का एहसास। खुदा सबसे बड़ा है, सबसे ऊपर कादिर है, उसी ने सब कुछ पैदा किया, वही सबका मालिक है। ये सारी चीज़ें जो हैं खुदा की किबराई से ताल्लुक़ रखती हैं। तो रमज़ान की एक स्पिरिट ये है कि खुदा की बड़ाई का एहसास आपके ऊपर तारी रहे। तीसरी चीज़ बताई कि शुक्र, लाल लकुम तशकुरून, शुक्र करना। यहाँ भी आप देखिए, जब आप रोज़ाना बिला पाबंदी के खाते पीते रहते हैं तो चीज़ों को आप फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। फॉर ग्रांटेड यानी ये एहसास नहीं होता कि ये चीज़ें कितनी बड़ी नेमत हैं, कितनी बड़ी नेमत है। लेकिन जब आप उससे रुकते हैं तब लगता है कि जब आप प्यास लगती है तब लगता है कि पानी कितनी ज़्यादा कीमती चीज़ है। जब भूख लगती है तब लगता है कि खाना कितनी बड़ी कीमती चीज़ है। तो उस वक्त शुक्र का जज्बा जागता है, क्योंकि शाम को जब आप खाते हैं तो हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह ने जब शाम को इफ्तार किया तो पानी पिया तो आपने फरमाया कि ज़हबत ज़मा वब्तल्लत उरूक़ व सबत अल अज्र इंशाअल्लाह ताला, कि प्यास चली गई और रगें तर हो गई। अब ये लफ्ज़ देखिए उसी की ज़ुबान से निकलेगा जिसने प्यास का तजर्बा किया हो। तो प्यास का तजर्बा करके आपको एहसास होता है कि खुदा ने पानी के शक्ल में कितनी बड़ी नेमत दी है हमको। इधर भूख का तजर्बा करके जब आप खाना खाते हैं तब एहसास होता है कि खुदा ने खाने के शक्ल में कितनी बड़ी नेमत दी है। यह है शुक्र।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जन्नत के दरवाज़ों में एक ख़ास दरवाज़ा है जिसे बाबुर रियान कहते हैं। इसी दरवाज़े से क़यामत के रोज़ सिर्फ रोज़ेदार दाखिल होंगे। शाबानुल मुअज़्ज़म की आखिरी तारीख़ को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों, तुम पर एक अज़मत और बरकत वाला महीना साया फ़िगन होने वाला है। इस मुबारक महीने की एक रात शब क़द्र हज़ार महीनों से अफजल है।
इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़दर। रमज़ान के महीने में एक रात ऐसी है जिसको हम शब क़दर कहते हैं। शब-ए-क़दर दरअसल कुरान मजीद का नुज़ूल का नुज़ूल की रात है। इस रात में अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम इंसानों के लिए हिदायत का जो ज़रिया है कुरान मजीद, उसको नाज़िल फ़रमाया। इस रात की अहमियत के ताल्लुक़ से हज़रात सहाबा कराम के मुख्तलिफ़ अहादीस हमें मिलते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात के ताल्लुक़ से यह फ़रमाया है कि जो लोग क़ियाम करते हैं, इबादत का एहतमाम करते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला मग़फ़िरत फ़रमा देता है। इस रात में उन लोगों की मग़फ़िरत नहीं होती है जो लोग अल्लाह ताला के साथ किसी और को शरीक करते हैं। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में हमें यह बातें मिलती हैं कि जो अपने वालिदैन के साथ में हुस्न सलूक नहीं करते हैं, ऐसे लोगों को भी अल्लाह तबारक व तआला इस रात में मग़फ़िरत नहीं फरमाएगा। फिर अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अहादीस भी मिलते हैं जिसमें यह कहा गया कि रिश्तेदारों से क़त ताल्लुक़ करने वाला, रिश्तेदारों से दूर रहने वाला, दूसरे रिश्तेदारों से दूरी इख्तियार करने वाला, ऐसे फ़र्द की भी अल्लाह तबारक व तआला इस रात में मग़फ़िरत नहीं फरमाता है। फिर ये कहा गया कि जो लोग शराब पीते हैं, ऐसे लोगों को भी अल्लाह तबारक व तआला शब क़दर में माफ़ नहीं करता है। शब क़दर दरअसल हज़ार महीनों से बेहतर रात है। इस रात में अल्लाह तबारक व तआला के फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है, उन लोगों से मुसाफ़ा करते हैं, उन लोगों की उन लोगों के लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं जो लोग इस रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत का एहतमाम करते हैं, दुआओं का एहतमाम करते हैं, तिलावत कुरान का एहतमाम करते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमा देता है। इसलिए इस रात का एहतमाम करना बहुत ही ज़रूरी है।
शब क़द्र की अहमियत और अज़मत का तकाज़ा है कि इस रात दुनिया की तमाम मसरूफ़ियतों से ख़ुद को अलहदा करके अल्लाह के हुज़ूर में ख़ुद को सुपुर्द कर दिया जाए और कसरत से इबादत की जाए।
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है कि लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर, कि लैलतुल क़द्र जो है हज़ार महीनों से बेहतर है। तनज़्ज़लुल मलाइका वर रूह, कि इस दिन फ़रिश्ते और रूह का नुज़ूल होता है दुनिया के अंदर और वो मामलात हल किया करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से जो मामलात पूरी दुनिया के लिए, कायनात के लिए जो मुक़द्दर करना होता है, उसके मामलात तय हुआ करते हैं। और सुबह तक इसके ऊपर ये कहा जाता है कि सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फ़ज्र, कि इस रात जो है सुबह तक एक तरह से बारान रहमत, खैर ही खैर की बारिश सी होती रहती है।
तो ये माना जाता है कि अल्लाह ताला उस रात को यानी शब क़द्र को साल भर के मामलात का फ़ैसला फरमाते हैं। हर इंसान के लिए, हर कौम के लिए, हर मुल्क के लिए जो फ़ैसले हैं खुदा के, जो फ़ैसले अल्लाह ताला के फ़रिश्तों के ज़रिए से दुनिया में कायम किए जाते हैं। क्योंकि हमारा अकीदा है कि अल्लाह ताला फ़ैसले फरमाते हैं और दुनिया में बेशुमार फ़रिश्ते हैं, उनके ज़रिए से खुदा उन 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 फ़ैसलों को कायम करता है दुनिया भर में। तो शब क़द्र में अल्लाह ताला फ़ैसले फरमा कर फ़रिश्तों को हवाले कर देते हैं, तो वो सारे साल के लिए उनका उनका प्रोग्राम होता है किस तरीके से दुनिया को चलाया जाए।
इसमें भी देखिए एक बहुत अहम बात ये समझने की है कि यह सिर्फ ये नहीं जा ये सिर्फ इतनी सी बात नहीं कि खुदा ने शब कदर में फ़ैसले कर दिए, नहीं, आपके अंदर ये जज्बा उठे जब आपको एहसास हो कि शब कदर आ रही है, शब कदर को फ़ैसले होने वाले हैं, तो आपके दिल में ये एहसास हो कि खुदाया मैं तेरे फ़ैसले पर राज़ी हुआ, क्योंकि फ़ैसला तो खुदा बदलेगा नहीं, वो तो रहेगा जो रहेगा। तो इसका मतलब यह है कि आपके दिल में ये जज्बा पैदा हो, स्पिरिट पैदा हो कि खुदाया मैं तेरे फ़ैसले पर राज़ी हूँ। यह है शब क़द्र का इस्तक़बाल। जब आप जानें कि शब क़द्र आ रही है तो ये जज्बा पैदा हो आपके अंदर। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मुझे कम पैसा मिलेगा तब भी मैं राज़ी हूँ, मैं शिकायत नहीं करूँगा। ज़्यादा पैसा मुझे मिलेगा तो मैं फ़ख्र नहीं करूँगा और सर, सरकशी नहीं करूँगा, उसमें भी मैं तेरी इताअत के साथ दुनिया में रहूँगा। इधर जो भी दुनिया में पेश आए, आप जानते हैं कभी नुकसान होगा, कभी बीमारी होगी, कभी एक्सीडेंट होगा, कभी फ़ायदा होगा, कभी ज़्यादा कोई बड़े बड़ी चीज़ आपको मिल जाएगी, तो तरह तरह के तजर्बे आपको होंगे। तो आप ये यकीन करें कि ये जो हो रहा है ये खुदा के फ़ैसले के तहत हो रहा है। तो फिर आपके अंदर क्या होगा कि जब एक चीज़ खुदा के फ़ैसले के तहत हो रही है तो आपको न शक शिकायत पैदा होगी, न फ़ख्र पैदा होगा, न गुरूर पैदा होगा, और जितने भी यानी मनफी जज्बात आते हैं, नेगेटिव जज्बात, वो सब नहीं आएंगे, क्योंकि आप समझें कि ये तो खुदा की तरफ से है, जो खुदा की तरफ से है तो मैं इस पर शिकायत क्यों करूं। तो शब क़द्र पर जो हमारा ईमान है वो इसी माने में है कि हम ये मानें कि खुदा की तरफ से जो फ़ैसले किए गए हैं उनको फ़रिश्ते नाफिज़ कर रहे हैं, तो हमें तो उसको मानना है, हमें उसको एक्सेप्ट करना है दिल व जान से। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है शब क़द्र का ये अकीदा।
ये एक ख़ास रात है जिसे आखिरी अशरे में तलाश किया जाता है। रमज़ान का आखिरी अशरा यानी आखिरी जो दस दिन रह जाते हैं उसमें तलाश करना होता है। इस सिलसिले में आम तौर से जो अहादीस आती हैं वो पांच ताक रातों में तलाश करने को उसकी कहा जाता है। इक्कीसवीं, तेईसवीं, पच्चीसवीं, सत्ताईसवीं और उनतीसवीं में। लेकिन इसकी इस कदर अहमियत है, ये भी कहा गया है कि पूरी दसों रातें इसको तलाश की जाएं ताकि कहीं ऐसा ना हो कि कहीं से भी छूटने का इसके इम्कान हो। बल्कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि जब आखिरी अशरा शुरू होता था तो वो अपने रातों रात अपने आप को जगाया करते थे, अपने अहल अयाल को जगाया करते थे। वो कहते हैं शद्दल मिज़र का लफ्ज़ आता है, जैसे लंगोट कस लेना, यानी तहबंद बांध लेने को कहते हैं कि इसके अलावा इबादत के अलावा उनको कुछ और काम लगता है कि रह ही नहीं जाया करता था। यूँ तो जिस तरह की भी इबादत की जाए हर एक की अहमियत है, लेकिन वो इबादत खुसूसी इबादत है। इस वक्त कुरान पढ़ने की बहुत अहमियत है, नमाज़ पढ़ने की बहुत अहमियत है। तो ऐसी सूरत में खुसूसी दुआ के तौर पर अल्लाह के रसूल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को सिखलाया है कि इस रात एक खुसूसी दुआ की जाए और ख़ूब ये दुआ की जाए। और वो दुआ ये है कि अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून, कि अल्लाह इन्नका अफ़ून, तू ही बख्शिश करने वाला है, तू ही माफ़ फरमाने वाला है। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़वा, माफ़ी को पसंद फरमाता है, फ़ाफ़ु अन्नी, लिहाजा तू हमें माफ़ फरमा दे। इसलिए इस रात खुसूसी तौर पर इस दुआ का एहतमाम करना चाहिए। और एक चीज़ और ख़याल रखना चाहिए कि इबादत, तन्हाई की इबादत की बड़ी अहमियत है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि वो कतरा आंसू का जो तन्हाई में खुदा को याद करके गिर जाए वो बहुत पसंदीदा होता है। अपनी गुनाहों पर शर्मिंदा होकर के अगर एक आंसू का कतरा गिर जाए तो अल्लाह ताला को बहुत पसंदीदा हुआ करता है।
रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की अहमियत इस बात से भी वाज़ेह हो जाती है कि इसी अशरे में एतिकाफ़ किया जाता है, जिसमें बंदा मुकम्मल यकसुई के साथ दुनिया की तमाम दीगर ज़रूरतों से बेनियाज होकर अल्लाह की इबादत करता है।
रमज़ान के आखिर में जो एतकाफ़ होता है, तो सच पूछे तो एतकाफ़ पूरे रमज़ान ही से ताल्लुक़ उसका है, पूरे रमज़ान ही एतकाफ़ है। एतकाफ़ मतलब क्या है? यानी मादी सरगर्मियों से अपने को हटाकर खुदा की तरफ यकसू हो जाना, यह है एतकाफ़। रमज़ान का महीना यकसुई का महीना है, तो महीने भर ये यकसुई आपकी ज़िंदगी में होनी चाहिए, दिन को भी, रात को भी, सुबह को भी, शाम को भी। मादी चीज़ों से अपने को जितना मुमकिन हो उतना दूर करके खुदा की तरफ यकसू होना। यकसू होने के मानी है कि खुदा की याद करना, खुदा की इबादत करना, कुरान की तिलावत करना, और फिर आखिर के दस दिन या उससे कम दिन एतकाफ़ में बैठते हैं लोग, तो क्या वो उसकी मुकम्मल शक्ल है उस एतकाफ़ की जो मतलूब है सारे महीने। यकसुई रमज़ान का महीना है कि अपने को खुदा की तरफ यकसू करना।
आखिरी अशरे से मुतल्लिक़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो उनकी रोज़ाना की जो ज़िंदगी है वो मामूल से हट जाया करती थी। और इस सिलसिले में बुखारी मुस्लिम की एक बड़ी वाज़ेह हदीस है, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से वो मरवी है। अन इब्न उमर क़ाल काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यअतकिफ़ुल अशर अल अवाख़िर मिन Ramadan. Ramadan का जो आखिरी अशरा हुआ करता था इसमें अल्लाह के रसूल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ में चले जाया करते थे। एतिकाफ़ का मतलब ये हुआ करता है कि अपने आप को दुनियावी ज़िम्मेदारियों से पूरी तरह से मुनक़ता करके और मस्जिद के एक गोशे में बैठ कर के सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की इबादत में अपने आप को रखा जाए और बाकी जितनी भी जायज़ ख्वाहिशात हैं उन सब पर भी कंट्रोल कर लिया जाए और ये दिन और रात सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के नाम कर दिया जाए। अल्लाह ताला ने मना फरमाया है आम दिनों में अपने ऊपर हलाल चीज़ों को हराम फरमाने का, लेकिन एतिकाफ़ की सूरत में हलाल चीज़ों से भी रुक जाने को एतिकाफ़ कहते हैं। यानी हलाल चीज़ों से भी रुक जाता है इंसान और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की हुज़ूर पहुँच करके सिर्फ़ उसकी इबादत में अपने आप को पेश कर देता है। उम्मत के लिए तालीम है कि आखिरी अशरा पूरी तरह से अपने आप को इबादत में वक्फ़ कर दिया जाए। अफसोसनाक पहलू ये हुआ करता है कि हम ये देखते हैं कि इन्हीं दिनों में हम ईद की ख़रीदारियों में जुड़ जाया करते हैं, इन्हीं दिनों में और भी बहुत सारे मसाइल हमारे सामने आ जाते हैं। आप ये देखेंगे कि इन्हीं आखिरी अशरे ही के आखिरी अय्याम में अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए उम्मत के ऊपर सदक़तुल फ़ित्र अता करने के लिए कहा है। यानी सखावत, जूद, इबादत, हर चीज़ इन दिनों में आखिरी, बिल्कुल अपने आखिरी मरहले में नुक़्ता उरूज पर पहुंच जाती है कि अब वहाँ के बाद अब कुछ नहीं है, अब वो आखिरी लम्हा है जहाँ पर इंसान अपनी पूरी बाज़याबी के लिए, सवाब को हासिल करने के लिए पूरी इंतहाई कोशिश, इंतहाई मेहनत, इंतहाई अपनी पूरी की पूरी जुस्तजू को सर्फ कर दे।
रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में फ़ितरा निकालने की ताकीद की गई है। ईदगाह जाने से पहले अगर फ़ितरा निकाल दिया जाए तो अल्लाह उसे कबूल फरमाता है। इस फ़ितरे से गरीब मुसलमानों को ईद मनाने के लिए दरकार ज़रूरतें पूरी होती हैं, इसलिए ईदगाह जाने से पहले फ़ितरा निकालना वाजिब है।
रमज़ान में फ़ितरा देने के ताल्लुक़ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस मिलते हैं। ईद से पहले वो लोग जो रोज़ेदार हैं, वो लोग जो गरीब भी हैं, मालदार भी हैं, ऐसे लोगों को भी फ़ितरा देने की तालीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है।
दरअसल फ़ितरा देने से दो बातें हमारे सामने आती हैं। पहली बात ये कि रमज़ान के महीने में रोज़े की हालत के अंदर अगर कोई कमज़ोरी हमसे वाक़ हुई है तो वो दरअसल उसका सदका है। और फिर इसके अलावा ये सदक़ फ़ितर की वजह से गरीब मिस्कीन जो मुसलमान भाई हैं उनके दरमियान में प्यार और मोहब्बत को फ़रोग़ देने का एक अहम तरीन ज़रिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हुए थे उसी ज़माने से ही फ़ितरा भी देने की तालीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। दरअसल फ़ितरे से गरीब मुसलमानों के लिए ईद का करना बड़ा आसान होता है। वो अपने बच्चों के दरमियान, ख़ानदान वालों के दरमियान और अपने अड़ोस पड़ोस के दरमियान भी ईद बखुशी उसे अदा कर सकते हैं। इसलिए ईद की नमाज़ पढ़ने से पहले फ़ितरा देने की तालीम मिलती है।
रमज़ानुल मुबारक हमें अल्लाह की बड़ाई बयान करने, उसका शुक्र अदा करने और अपने अंदर तक़वा पैदा करने के बाबरकत मवाक़े फ़राहम करता है।
इस्लाम में जो भी बातें हैं वो इंसान की फ़ितरत के मुताबिक हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन चूँकि इंसान का सबसे ज़्यादा मिजाज शनास है, इस वजह से उसने जो कुछ भी अता किया है वही इंसान की फ़ितरी ज़िंदगी, वही इंसान की ज़रूरत है। तो बुनियादी तौर पर इस्लाम इंसान की ज़रूरत का नाम है। अब आप देखेंगे कि इस्लाम की हर चीज़ में कोई ना कोई एक पैगाम होता है। कहीं मोहब्बत का पैगाम होगा, कहीं अख़ुव्वत का पैगाम होगा, कहीं इत्तेहाद का पैगाम होगा। हम इस आखिरी अशरे के अंदर भी एक इत्तेहाद का पैगाम देखते हैं। इस सिलसिले की एक हदीस जो आती है वो ये है कि अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया था कि वो रात कौन सी रात है जो कि हज़ार महीनों से बेहतर है। लेकिन जब आप तशरीफ़ लेकर आ रहे थे तो देखा कि दो लोग आपस में झगड़ रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं। जाहिर सी बात है, नबी एक अमन का पैगाम, अमन का पैगंबर होता है। फ़ौरन झगड़े के निपटारे के लिए दोनों को सुलह कराने में लग गए और सुलह कराया। लेकिन अब इसके बाद हदीस में आता है कि उनके जहन से बात महव कर दी गई कि वो रात है कौन सी। और फिर जब अल्लाह ताला के पास अल्लाह के रसूल ने रुजू किया कि अल्लाह ताला मेरे जहन से इस वजह से, इस बड़े काम की वजह से मैं भूल गया कि वो रात कौन सी है। तो कहा ठीक है, ऐसा है कि अब इसे आप पांच रातों में तलाश कीजिए। इससे पता चलता है कि झगड़ा किस कदर मुसीबत है, उसकी वजह से वो रात हमसे खो दी गई और तलाश करने के लिए कह दिया गया। और इससे ये भी पता चला इत्तेहाद इत्तिफाक कितनी बड़ी दौलत है कि इतनी अजीम रात की दावत, इतनी अजीम रात की को लेकर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के पास आ रहे थे, लेकिन झगड़े को ख़त्म करने के लिए उनको निपटाना ज़रूरी पहले समझा। इस चीज़ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत का, इससे नबूवत के पैगाम का, इस्लाम की दावत का हम तक वाज़ेह तौर पर यह बात हमारे सामने आती है कि हमें आपसी झगड़ों से परहेज़ करना चाहिए और इत्तेहाद और इत्तिफाक के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए।
है जिधर सुनिए आवाज़ें सल्ले अला है, खुशी है मसर्रत है।
कि।